ऑलराइट दोस्तों, की हाल चाल। सो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं sticky bit के बारे में कि क्या होती है sticky bit एंड इसका रियल लाइफ एक प्रैक्टिकल example के साथ इसको बहुत ही अच्छे से समझेंगे कि कहाँ इसको यूज़ कर, कर सकते हैं एंड इसके क्या बेनिफिट्स हैं। एंड ऑल्सो इस वीडियो से पहले अगर आपने एक जो परमिशन पे मैंने एक वीडियो बनाया था, dedicated video and using C H C H mod command कैसे आप परमिशन चेंज कर सकते हो, वो वीडियो ज़रूर देख लेना, क्योंकि अगर आपके पास वो अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो गई तो ये टॉपिक आपको और भी अच्छे से ज़्यादा समझ में आएगा। सो वीडियो शुरू करते हैं एंड सबसे पहले देखते हैं sticky bit कि sticky bit क्या होता है। So what is restricted deletion flag और sticky bit. सो इसको इस नाम से भी बोलते हैं RESTRICTED DELETION FLAG। So confuse मत होना, कभी ये नाम से भी कोई पूछ सकता है। ओके, एंड एक स्मॉल डिस्क्रिप्शन कि अगर कोई आपसे पूछे कि ये बिट होती क्या है एंड इस बिट से क्या होता है, सो सिंपली आपको ये एक सिंपल सा आंसर देना है। अगर किसी फाइल पे या तो किसी directory पे sticky bit सेट है, सो ओनली file owner या तो वो directory का जो ओनर है वही उस फाइल को या तो directory को डिलीट कर सकता है। ठीक है, बहुत ही सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट है sticky bit का। एंड ये क्यों होता है, देखो सिक्योरिटी पर्पस के लिए। अगर समझ लो आप कुछ सेंसिटिव फाइल्स के साथ डील कर रहे हो एंड अगर आप, ठीक है, नहीं चाहते हो कि कोई दूसरा यूज़र आए, मे बी वो ग्रुप का पार्ट हो या तो कोई अदर यूज़र हो और गलती से भी आपकी फाइल को डिलीट कर दें या तो रीनेम कर दें, ओके, सो आप नहीं चाहते हो, so in that case sticky bit is very useful. Okay, so sticky bit अगर आ, किसी permissions में चेक करना है, सो वो टी कैप स्मॉल टी है तो कैपिटल टी डिपेंड्स किस सिचुएशन में है, तो वो वैसे आप चेक कर सकते हो। ओके, सो इसको प्रैक्टिकली समझने के लिए हम चलते हैं टर्मिनल पे एंड इसका कुछ प्रैक्टिकल example देखते हैं, तो आप और अच्छे से इसको समझ पाओगे। सो यहाँ मैं अपने Linux टर्मिनल पे आ गया हूँ। सो सबसे पहले मैं बता दूं कि यहाँ पे एज अ निक यूज़र मैं लॉग्ड इन हूँ। ओके, फर्स्ट थिंग आईडी में करके दिखा देता हूँ। ये जो निक यूज़र है वो क्यूए जो है एक ग्रुप बना हुआ है उसका पार्ट है। ओके, सो ये चीज़ें थोड़ी सी कंबाइन होंगी तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, वैसे अच्छे से अपन सब कवर करेंगे, डोंट वरी। ओके, अभी मैं टेम्प फोल्डर में चले जाता हूँ एंड यहाँ पे मैं एक फोल्डर बनाता हूँ। ओके, इस फोल्डर का नाम दे देता हूँ मैं क्यू ए कॉन्फिग्स या तो क्यू ए फाइल्स व्हाटएवर बना सकते हो। अब क्यू ए कॉन्फिग्स एक मैंने फोल्डर बनाया, मैं उसकी permissions आपको दिखा देता हूँ। L S hyphen L D configs, okay, L S hyphen L D and Q A configs. So आप इसकी permissions भी देख सकते हो जो कि डिफ़ॉल्ट permissions हैं। ओके, नाउ मैं पहले आपको बता दूं कि ये जो फोल्डर है उसका पर्पस क्या है। ओके, सो मेरा पर्पस ये है कि क्यू ए कॉन्फिग्स है, मतलब जो क्यू ए एक टीम होती है, टेस्टिंग टीम है समझ लो, एंड उसमें समझ लो चार पांच यूजर्स हैं। सो ये फोल्डर है कॉमन। ओके, तो अगर आप यहाँ देखोगे permissions में तो जो क्यू ए कॉन्फिग्स है इसका ओनर है निक एंड इसका जो ग्रुप ओनर है वो क्यू ए। सो क्यू ए जो ग्रुप में जितने भी मेंबर्स हैं इस कॉमन लोकेशन को यूज़ कर सकें, जो कि मतलब यूज़ कर सकते हैं अपने कॉन्फिग्स को प्लेस करने के लिए, क्योंकि एक कॉमन जगह पे सारी हमारी फाइल्स यहाँ पे इकट्ठी हो जाएंगी। ओके, सो ये हमारा पर्पस है, हमने इसके लिए फाइल बनाई। ओके, दूसरी चीज़ क्या थी, अभी अगर इसकी permissions देखें तो यूज़र के लिए मतलब जो निक है उसको आर डब्ल्यू एक्स है, मतलब सारी permissions है, बट जो क्यू ए ग्रुप है उसको सिर्फ आर एंड एक्स है, डब्ल्यू नहीं है। सो, अगर हम चाहते हैं कि दूसरे मतलब क्यू ए मेंबर के भी जो यूज़र्स हैं वो यहाँ पे आके फाइल बना सकें, रख सकें, तो उसके लिए हमें राइट परमिशन देनी पड़ेगी। उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, chmod G plus W, मतलब write permission and Q Q A config. Okay, and उसके बाद हम लोग परमिशन देख लेते हैं। नाउ अगर आप देख सकते हो जो क्यू ए जो ग्रुप है उसको भी सारी परमिशन है, ठीक है, R W X and R W X. Okay, so यहाँ तक इतना समझ गए कि ग्रुप को एंड you uh, जो यूज़र है उसको पूरी सारी परमिशन है, ठीक है। मैं यहाँ पे क्लियर, मैं अब चले जाता हूँ उस फोल्डर के अंदर, ठीक है। तो ये फोल्डर के अंदर आ गया मैं। नाउ जो निक यूज़र है उसने क्या किया, एक फाइल बनाई अपनी, touch Nick and file. Okay, so Nick ने एक फाइल बनाई, यहाँ पे एक ही फाइल है। ओके, एंड इसका मैं आपको परमिशन भी दिखा देता हूँ। सो निक यूज़र ने एक फाइल बनाई थी जिसकी परमिशन देखें तो यूज़र को रीड राइट है एंड बाकी ग्रुप को, जो क्यू ए ग्रुप है उसको सिर्फ रीड परमिशन है। ओके, एंड जो अदर यूज़र है उसको भी सिर्फ रीड परमिशन है। ओके, अब यहाँ पे आता है सस्पेंस कि यहाँ पे क्या प्रॉब्लम हो सकती है इन केस ऑफ अगर सेंसिटिव फाइल है। ओके, अभी तक हम लोग निक यूज़र के साथ हम लोग ठीक है डील कर रहे थे। अभी मैं एक दूसरे यूज़र पे लॉगिन हो जाता हूँ। आ, मैं चले जाता हूँ एलेक्स के नाम से, ठीक है। मैं एज ए एलेक्स यहाँ पे मैं लॉग्ड इन हो गया हूँ। मैं सबसे पहले आईडी करके दिखा दूँ तो ये जो ये यूज़र है एलेक्स, ये क्यूए जो ग्रुप है उसका भी पार्ट है अगेन। ओके, सो अगर आप देखोगे कॉम्बिनेशन तो जो निक है और वो एलेक्स है, दोनों ही यूज़र ये क्यूए ग्रुप के पार्ट है। ओके, और अगर आपको याद होगा निक ने जो फोल्डर बनाया था वो किसके लिए बनाया था, क्यूए ग्रुप के लिए। सो हम वो ग्रुप में चलते हैं पहले, क्यूए ग्रुप, ठीक है। तो ये भी ग्रुप का पार्ट है तो वो भी एक्सेस कर सकता है ईजिली। ओके, यहाँ पे एल एस एल टी आर करता हूँ। ओके, सो ये जो एलेक्स है वो ये निक की फाइल देख सकता है। ओके, और ये permissions भी अगर आप देखोगे तो निक ने बनाई है एंड क्यूए। अगर आप नोटिस करोगे तो जो क्यूए ग्रुप है उसको क्या परमिशन है, सिर्फ रीड परमिशन है। सो आइडियली ये जो एलेक्स है इस फाइल को क्या डिलीट कर सकता है, आप सोच के बताओ, ठीक है। चलो ट्राई करके देखते हैं। ओके, मैं सिंपली आर एम कर देता हूँ, ठीक है, डिलीट करने के लिए एंड निक फाइल करता हूँ, ओके एंड uh, करता हूँ, ठीक है। तो उसने एक पहले तो प्रॉम्प्ट दिया, एक वार्निंग दी एंड मैं सिंपली वाई कर देता हूँ yes, okay and L S L T R करता हूँ। सो यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे फाइल नहीं है, ओके। सो ऐसा क्यों हुआ एंड uh, कैसे हुआ, ठीक है। तो ये ऑल मतलब ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। सो मैं यहाँ पे एक स्टेप बैक जाता हूँ and L S hyphen L D and Q A and अगर आपको दिखाता हूँ वो क्यों हुआ, क्योंकि जो फोल्डर है, जो पेरेंट फोल्डर है उस फाइल का, उसमें जो क्यू जो क्यू ए ग्रुप है उसमें आर डब्ल्यू एक्स, ठीक है, तो उसको ये सारी permissions, इस वजह से वो डिलीट कर पाया, राइट। लेकिन चलो मान लेते हैं यहाँ पे एलेक्स ने जो अभी डिलीट करी, अभी तो हम लोग ने जानबूझ के करी, बट हो सकता है गलती से ये हो सकता था, राइट, या तो रीनेम हो सकती थी फाइल या तो डिलीट हो सकती थी। सो ये इश्यूज को हम लोग कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, ओके। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग sticky bit के बिट का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या करते हैं, हम लोग एग्जिट करके फिर से Nick as a Nick user चले जाते हैं, ठीक है। आ, मैं एक स्टेप बैक चले जाता हूँ। पहले तो मैं इसकी परमिशन दिखा दूँ, ओके। सो ये परमिशन है। अभी मैं ये जो क्यू ए कॉन्फ़िग जो फोल्डर है ना, इसको मैं और सिक्योर करते हूँ यूजिंग the sticky bit. और मैं यहाँ पे sticky bit कैसे सेट कर सकता हूँ, C H mod other plus T, okay, and Q A config, okay, and ये हो गया। एंड अगर मैं यहाँ पे एल डी करता हूँ, so now you can see यहाँ पे जो फोल्डर है इसका थोड़ा सा कलर वगैरह चेंज हो गया है। एंड अगर आप लास्ट में देखोगे तो यहाँ पे टी आ गया है, ठीक है, तो एक्स के जगह यहाँ पे टी आ गया है। सो कभी भी आपको चेक करना है किसी फोल्डर या फाइल में sticky bit है कि नहीं, तो आप यहाँ पे सिर्फ टी यूज़ कर सकते हो, ओके। एंड ओके नाउ अब हम लोग क्या करते हैं, ठीक है, इस फोल्डर के अंदर चलते हैं as a Nick user, okay. मैं एक फाइल बना लेता हूँ, निक फाइल, L S L T R करके दिखा देता हूँ। सिर्फ एक ही फाइल है जो पुरानी थी उसी टाइप की है बिल्कुल, और permissions भी सेम है। अभी हम लोग क्या करते हैं, एज अ एलेक्स हम लोग लॉगिन कर लेते हैं, ठीक है। अभी हम लोग वही फोल्डर में जाते हैं क्यू ए वाले में, Q A config, okay, and L S L T R कर लेते हैं। तो निक की फाइल अभी भी है। एंड अब मैं इस बार इस फाइल को डिलीट करने का ट्राई करता हूँ, ठीक है, आर एम आर। तो ये वाली वार्निंग पहले भी आई थी, मैं स्टिल वाई करता हूँ, ओके। बट दिस टाइम अगर आप नोटिस करोगे, सो इस बार एलेक्स ने उस फाइल को डिलीट नहीं कर पाया, okay. So this is the basic difference कि जब आप sticky bit सेट करते हो नहीं करते हो, सो it's like थोड़ा सा और सिक्योरिटी बढ़ा लेते हो, तो कोई गलती से भी चाहे तो आपकी फाइल डिलीट नहीं कर सकता, सिर्फ निक यूज़र ही डिलीट कर पाएगा, ओके। सो ये चीज़ भी प्रूव कैसे होगी, चलो देख लेते हैं, एग्जिट कर लेते हैं, ठीक है। एंड जो निक है वो आ गया है एंड क्यू ए कॉन्फ़िग में आ गया हम लोग, L S L T R.
अभी एज अ निक यूज़र वो खुद की फाइल अगर डिलीट करने का ट्राई करें तो ओके, कोई वार्निंग भी नहीं आई, कुछ नहीं आई, एंड डायरेक्टली उसने यहाँ पे वो फाइल डिलीट हो गई है। सो sticky bit अभी हम लोग ने अच्छे से समझ लिया और उसको प्रूव भी कर लिया। ओके, एक चीज़ और मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि L S hyphen L D Q A जो फोल्डर था हमारा, अभी हम लोग ने स्मॉल टी तो देख लिया, and what is capital T, क्योंकि कैपिटल टी भी मैंने दिखाया था। ओके, सो कैपिटल टी पता कब होता है, जब आप जब आप sticky bit सेट कर रहे हो बट ऑलरेडी उस पर एग्जीक्यूट परमिशन नहीं होती है। ओके, सो uh, मैं काम करता हूँ, पहले तो sticky bit हटा लेता हूँ, ठीक है, T and Q A config. अगर आप देखोगे तो sticky bit हट गई है। एंड uh, मैं क्या करता हूँ, chmod O minus X, execute permission भी हटा देता हूँ क्यू ए में से, ठीक है। तो यहाँ पे देखोगे तो एग्जीक्यूट परमिशन भी हट गई। ओके, नाउ अगर मैं अब sticky bit ऐड करता हूँ, so O plus T and Q A config, ठीक है, एंड मैं चेक करता हूँ, so now you can see यहाँ पे कैपिटल टी है। So small T and capital T, small S capital S, क्या डिफरेंस है? सिर्फ एक ही है कि अगर ऑलरेडी एग्जीक्यूटेबल परमिशन नहीं है और आप स्पेशल परमिशन ऐड करते हो तो वहाँ पे वो कैपिटल से शो होना होगा, ठीक है, बस इतना ही डिफरेंस है।